सागर आज़मी ने लिखा है, हवा घरों में कहाँ इतनी तेज़ चलती है, हवा घरों में कहाँ इतनी तेज़ चलती है, उसे तो सिर्फ हमारा दिया बुझाना था। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। संपूर्ण हिंदी साहित्य इतिहास को प्रश्नोत्तर रूप में हम संकलित करें और आज है भाग संख्या चौवन। आज की सीरीज के अंदर हम बात करेंगे संस्मरण और रेखा चित्रों के। प्रमुख जो संस्मरण रेखा चित्र हैं कई विद्वानों द्वारा लिखे गए उनके। तो वीडियो को लाइक कर देना और सभी मित्रों को शेयर कर देना। और कल है जो अपने rpscfirstgrade हेतु फर्स्ट पेपर का मॉडल पेपर डाला जाएगा दोपहर तक, तो उस वीडियो को भी देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। शुरुआत करते हैं प्रश्नों की। संस्मरण रेखा चित्रों के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? तो प्रवर्तक की हम बात करें संस्मरण और रेखा चित्रों के संदर्भ में तो पद्म सिंह शर्मा को प्रवर्तक माना जाता है और इनके जो रेखा चित्र हैं वो पद्म पराग में और संस्मरण जो हैं वो प्रबंध मंजरी में संग्रहित है। ठीक है, बात करें कि हिंदी का प्रथम संस्मरण कौन सा, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। हिंदी का प्रथम संस्मरण कौन सा है? तो प्रताप नारायण मिश्र बालमुकुंद गुप्त का है, इसको माना जाता है। बात करें अगले प्रश्न की, मेरी जीवन कथा के कुछ पृष्ठ, मेरी जीवन कथा के कुछ पृष्ठ किसका संस्मरण है? आचार्य रामदेव जी का। अगला प्रश्न है, श्री राम शर्मा ने किन संस्मरणों की रचना की? तो बोलती प्रतिमा, प्राणों का सौदा, जंगल के जीवन, वे जीव कैसे हैं, ये सभी संस्मरण किनके हैं? श्री राम शर्मा कृत। बात करें रामवृक्ष बेनीपुरी कृत संस्मरणों की, तो इनके अंदर है लाल तारा, माटी की मूर्तें 1946, गेहूं और गुलाब 1950 और मील के पत्थर। गेहूं और गुलाब, मील के पत्थर, माटी की मूर्तें और लाल तारा। महादेवी वर्मा के जो संस्मरण है उनकी हम बात करें, कई बार पूछे गए हैं। अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, पथ के साथी, स्मारिका और मेरा परिवार। ठीक है, सन है वो भी ध्यान रखना। राजा राधिका रमन प्रसाद सिंह के प्रमुख संस्मरण है टूटा तारा, जिंदगी मुस्काई, माटी हो गई सोना। ध्यान रखिएगा, राधिका रमन प्रसाद साहब के हैं ये, टूटा तारा, जिंदगी मुस्काई, माटी हो गई सोना।
कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर के संस्मरणों की हम बात करें तो दीप जले शंख बजे और भूले हुए चेहरे, ये दो हैं। दीप जले शंख बजे और भूले हुए चेहरे, ये तो प्रश्न कई बार आया हुआ है, याद होगा आपको। वे दिन वे लोग किसका संस्मरण है? वे दिन वे लोग किसका संस्मरण है? उन्नीस सौ पैंसठ समय है, शिवपूजन सहाय साहब का। अगला है रेखाएं और चित्र, मंटो मेरा दुश्मन, ज़्यादा अपनी कम पराई। रेखाएं और चित्र, मंटो मेरा दुश्मन, ज़्यादा अपनी कम पराई, बेदी मेरा हमदम मेरा दोस्त, किसके संस्मरण है? उपेंद्र नाथ अश्क साहब के। ग्यारह नंबर देखिए कि मेरे असहयोग के साथी जिनका मैं कृतज्ञ और बचपन की स्मृतियाँ, ये किनके संस्मरण हैं? राहुल सांकृत्यायन साहब के हैं। मेरे असहयोग के साथी जिनका मैं कृतज्ञ और बचपन की स्मृतियाँ। बात करें चेतना के बिंब, किसका संस्मरण है? डॉक्टर नगेंद्र साहब का, समय उन्नीस सौ सड़सठ, चेतना के बिंब, ध्यान रखिएगा। जगदीश माथुर के संस्मरण की हम बात करें तो दस तस्वीरें और जिन्होंने जीना जाना, दस तस्वीरें और जिन्होंने जीना जाना। बात करें समय के पाँव संस्मरण है तो माखनलाल चतुर्वेदी साहब का है ये समय के पाँव। नए पुराने झरोके, इस संस्मरण की हम बात करें तो नए पुराने झरोके उन्नीस सौ बासठ संस्मरण है ये हरिवंश राय बच्चन साहब का। जिनके साथ जिया किसका संस्मरण है? अमृतलाल नागर का, उन्नीस सौ पचहत्तर, जिनके साथ जिया। लीक अलीक संस्मरण है भारत भूषण अग्रवाल साहब का, लीक अलीक भारत भूषण अग्रवाल साहब का। बात करें अगले प्रश्न की तो मेरे अग्रज मेरे मीत, मेरे अग्रज मेरे मीत, ये संस्मरण किसका है? विष्णु प्रभाकर साहब का। पिछले प्रश्न में जो उत्तर था आवारा मसीहा वाला, उसका भी विष्णु प्रभाकर होगा, कईयों ने उत्तर दिया भी है कमेंट में। वन तुलसी की गंध, ये संस्मरण किसका है? फणीश्वर नाथ रेणु का। वन तुलसी की गंध संस्मरण है फणीश्वर नाथ रेणु साहब का। बात करें हम एक उम्र से वाकिफ थे, ये संस्मरणात्मक कृति है हरिशंकर परसाई साहब की, हम एक उम्र से वाकिफ थे। बात करें अगले प्रश्न की तो मैंने स्मृति के दीप जलाए, ये किसका संस्मरण है? रामनाथ सुमन का। रामनाथ सुमन का कौन सा है? मैंने स्मृति के दीप जलाए।
बात करें अगले की, तो संस्मरण को पाथेय बनने दो, संस्मरण को पाथेय बनने दो, ये संस्मरण किसका है? विष्णुकांत शास्त्री साहब का। बात करें 23, कुछ ख्वाबों में कुछ ख्यालों में, संस्मरण है शंकर दयाल सिंह साहब का। किसका? शंकर दयाल सिंह साहब का, कुछ ख्वाबों में कुछ ख्यालों में। अगला है अतीत के गर्त से, किसका संस्मरण है? भगवती चरण वर्मा का। अतीत के गर्त से, भगवती चरण वर्मा। शुक्रिया दोस्तों।